हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं एक स्वीट डिश जो कि बनेगा मैंगो से। आजकल बाज़ार में बहुत सारी वैरायटी के मैंगोज़ मिल रहे हैं। आप कोई भी एक मीठा आम लेकर के उससे ये halwa बना सकते हैं। ये जो आप नॉर्मल halwa बनाते हैं उससे थोड़ा सा इसका टेस्ट आपको मैंगो की वजह से अलग लगेगा, वरना बनाने का जो प्रोसीजर है वो लगभग एक जैसा ही है। बनाने में ये ईजी तो है ही, साथ ही साथ बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आता है। तो आइए शुरू करते हैं mango halwa बनाना। सबसे पहला और जो मेन इंग्रेडिएंट इस हलवे के लिए हमें चाहिए वो है मैंगो। एक पका हुआ आम आप ले लीजिए, जो कि ऑब्वियस है मीठा होना चाहिए। इस मैंगो को सबसे पहले आप अच्छे से छील लें और इसे क्यूब्स में काट लें। तो यहाँ पर दो तरह के मेजरमेंट का कप मेरे पास है, एक है वन कप का मेजरमेंट और दूसरा है हाफ कप का मेजरमेंट। वन कप वाला जो मेजरमेंट है उसमें मैंने बड़े-बड़े आम के पीसेस भर दिए हैं और जो हाफ कप का जो मेजरमेंट वाला कप है उसमें मैंने छोटे-छोटे क्यूब्स काट करके डाल दिए हैं। तो इसी तरह से आप भी जो मैंगो के क्यूब्स आप काटेंगे उसमें वन कप आप बड़े मैंगोज़ के क्यूब ले लीजिए और हाफ कप में आप छोटे-छोटे क्यूब्स काट करके रख लीजिए। अब इसके बाद आपको ये करना है कि ये जो बड़े-बड़े पीसेस वाले जो मैंगोज़ हैं उन्हें आपको ब्लेंडर में डालना है। इन मैंगोज़ के साथ यहाँ पर आप वन फोर्थ कप इसमें, अ, क्रश किया हुआ गुड़ मिला दीजिए और यहाँ पर आप गुड़ की जगह चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है कि आपको चीनी लेना है या गुड़ लेना है। इन दोनों ही चीज़ों को हमें बिना किसी लिक्विड के, पानी या दूध के हमें पीस करके रेडी करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से एक स्मूथ प्यूरी के रूप में बना लिया है। अभी हम इसे साइड में रख देंगे। अब सबसे पहले हम हलवे की तैयारी कर लेते हैं। गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई जैसे ही गर्म होती है यहाँ पर हम वन टेबलस्पून इसमें घी डालेंगे, शुद्ध घी, और वन टेबलस्पून इसमें हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। अब ये जो हमारा घी है वो जैसे ही गर्म हो जाता है हम यहाँ पर ऐड करेंगे हाफ कप सूजी, और ये नॉर्मल वाली सूजी है। आपके पास जिस भी तरह की सूजी होगी वो हलवे के लिए चलेगी। थोड़ी देर लगभग तीस सेकेंड इसे चलाने के बाद यहाँ पर एक जो दूसरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालना है जो कि इस हलवे को और टेस्टी बनाएगा वो है बेसन। दो टेबलस्पून इसमें बेसन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो टेबलस्पून इसमें बेसन ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर इसे अच्छे से आपको लो फ्लेम पर धीरे-धीरे भुनना है। जितना आप धीरे-धीरे इसे भुनेंगे उतना ही ज़्यादा इसका जो फ्लेवर है वो निकल करके आएगा और साथ ही साथ ये halwa भी बहुत टेस्टी लगेगा। लाइट पिंक कलर आते ही हमें भुनना जो है वो बंद कर देना है। तो आप देख रहे हैं ये भुनते भुनते मुझे करीब पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और सूजी और बेसन जो है उसका कलर भी लगभग थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब यहाँ पर इस भुने हुए सूजी और बेसन को हमें एक अलग प्लेट में निकाल लेना है और उसी कढ़ाई में ये जो हमने मैंगो प्यूरी बना करके रखी थी उसे हम डाल देंगे। अब यहाँ पर कोई भी घी या तेल आपको इसमें ऐड नहीं करना है, सिर्फ आपको गर्म कढ़ाई में इस मैंगो प्यूरी को डाल देना है। अब इसे कंटिन्यूस चलाते रहिए, कम फ्लेम पर इसे चलाना है आपको और आप देखेंगे थोड़ी देर बाद ही तीन से चार मिनट बाद इसका भी कलर जो है वो चेंज हो जाएगा और साथ ही साथ ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा। जैसे ही इसका कलर आपको थोड़ा सा चेंज लगता है, अप्रॉक्सीमेटली आपको तीन से चार मिनट तो इसे भुनना ही है। तीन से चार मिनट के बाद हम इसमें टेस्ट को और बढ़ाने के लिए इसमें मिल्क पाउडर हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून मिल्क पाउडर इसमें ऐड कर दिया है। इसे भी आप अच्छे से इस मैंगो प्यूरी में मिक्स कर दें। और यहाँ पर जैसे ही मिल्क पाउडर इस मैंगो प्यूरी में अच्छे से मिक्स हो जाता है, उसके बाद आप एक हाफ कप का मेजरमेंट लीजिए, उसमें आधा दूध और आधा पानी मिला लीजिए और इसे हमें अब इस मैंगो प्यूरी में डाल देना है। तो यहाँ पर हाफ कप मैंने दूध और पानी का जो ये जो मिक्सचर है वो मैंने इसमें डाल दिया है और इसे भी अच्छे से इस मैंगो प्यूरी में मिक्स कर दीजिए। यहाँ पर जैसे ही ये जो लिक्विड है ये मैंगो प्यूरी में अच्छे से मिक्स हो जाता है, अब हम यहाँ पर जो हमने सूजी भून करके रखा था उसे हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम कंटिन्यूस आपको लो ही रखना है। halwa बनाते समय गैस का फ्लेम आपको हाई नहीं करना है। यहाँ पर सूजी और बेसन जो हमने भून करके रखा था वो मैंने इसमें मिला दिया है। अच्छे से कलछी से आप इसे एक जैसा कर लीजिए। और अभी ये थोड़ा सा पतला है, थोड़ा सा इसे चलाते हुए आपको थिक करना है। हलवे की कंसिस्टेंसी में आपको लेकर के आना है। तीन से चार मिनट चलाते हुए मुझे हो गए हैं। अब यहाँ पर ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब यहाँ पर इस स्टेज में हम इसमें क्रश्ड काजू डाल देंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। और काजू को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर भी ऐड करेंगे। यहाँ पर इलायची पाउडर भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर इलायची पाउडर ऐड करने के बाद इसे आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए और जो लास्ट चीज़ इसमें डालनी है वो है घी। अब हम यहाँ पर एक बड़ा चम्मच इसमें घी ऐड करेंगे। शुरू में हमने सिर्फ दो टेबलस्पून यहाँ पर घी और तेल का कॉम्बिनेशन ऐड किया था। ये halwa जो है हम थोड़ा हेल्दी बना रहे हैं ताकि इसे घर में अगर आपके बुजुर्ग हों तो वो भी, जिन्हें घी तेल से परहेज करना है वो भी इसे खा सकें। तो इसे अच्छे से आप चला लें। और फाइनली चूँकि ये mango halwa है, मैंगो का इसमें स्वाद आना चाहिए, इसीलिए मैंने ये जो छोटे पीसेस मैंने काट के रखे थे ये आधे से ज़्यादा हम इसमें डाल देंगे। और ये पीसेस जब मुंह में आते हैं खाते समय तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स, और सच में लगता है कि ये mango halwa है। तो यहाँ पर इस हलवे में आपको कोई भी कलर वगैरह एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंगो प्यूरी और मैंगो की पीसेस की वजह से इसका कलर जो है हल्का येलोइश हो जाता है। और खाने में तो खैर इसका जो टेस्ट है वो आप जब बनाएंगे तभी आप इस टेस्ट को फील कर पाएंगे। तो आइए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो एक प्लेट में मैंने यहाँ पर halwa निकाल दिया है। तो यहाँ पर देखिए इस हलवे को मैंने बिल्कुल स्मूथ कर दिया है और ये एक केक की जैसा ही आपको नज़र आएगा। बच्चे तो इसे देख करके ही खुश हो जाते हैं।
यहाँ पर मैंने कुछ काजू के पीसेस से इसको डेकोरेट भी कर दिया है। देखने में ये बहुत ही सुंदर लग रहा है, लेकिन इससे भी कहीं ज़्यादा ये टेस्टी है खाने में। तो ये आप ज़रूर ट्राई करें। ये सच में आपकी फैमिली को, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। बड़े बुज़ुर्ग जो हैं घर में वो भी इसे खा सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें तेल और घी का जो इस्तेमाल है वो बहुत ही कम किया है और चीनी की बजाय जो मैंने इसमें गुड़ ऐड किया है वो इस हलवे को और भी हेल्दी बनाता है। तो I hope आज की ये सिंपल सी recipe आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही साथ इसी तरह की एक ईजी और होमली recipe के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, good bye, take care.